क्या आप जानते हैं कि मेड इंचाइना टैक पाने के लिए दुनिया का पहले उत्पादों में से एक रेशम है रेशम को बनाने वाला रेशम की डांग केवल दो या तीन दिन तक ही जिवित रहता है और सबसारों की बात ये है कि इतने ही समय में मेधुन करके प्रत्यक मादा खिला शतूत की पत्तियों पर तीन सो से चार सो आणदों का बंडर उपन करती हैं तीन दिन तक निरंदर अपने सीर को इधर उदर निलाका दिया अपनी चारों और अपनी लार व्रंपियों द्वारा स्रवित पतारते से एक लंबे खादे का गूल बनाती है जिससे ककून केते हैं वायूट के संपर्ग में आते ही यही धागा सूप कर रश्मी धागा बन जाता है जो लगभग हजार मिटर लंबा होता है और इसके बाद इस ककून का रुपांतर पीपा में हो जाता है